नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो रिसेंटली अनाउंस किए गए बजट 2022 में भारत के रक्षा के क्षेत्र के लिए एक बहुत ही बड़ा एलोकेशन किया गया है। आप यहां पे देख सकते हैं, the government has now allocated 5250 billion rupees for India's defence. कई सारे न्यूज कटिंग्स आपके सामने पेश कर रहा हूं, आप यहां पे देख सकते हैं rupees 5.25 lakh crore allocated for defence budget. साथ ही में यहां पर यह भी चीज सामने आई है जो कि काफी ज्यादा यहां पे प्राइवेट सेक्टर को और डोमेस्टिक सेक्टर को प्रोत्साहित करती है, 68% of capital to be earmarked for the domestic industry. इसके क्या मायने हैं इसको मैं समझाऊंगा आपको। यह भी आप देख सकते हैं, न्यू इंडियन एक्सप्रेस की यह खबर है, defence budget increased by 9.8%, यानी कि पिछले साल के संदर्भ में अगर आप तुलना करेंगे तो इस साल लगभग 10% के आसपास से आपके defence बजट में आपको बढ़ोतरी देखने को मिली है। एंड मोर इंपॉर्टेंटली कई सारे कदम इस तरह के अनाउंस किए गए हैं <clears throat> जिसके चलते हमारे defence के सेक्टर में indigenisation का भी आपको एक बड़ा योगदान देखने को मिलने वाला है। तो इन्हीं सब चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे कि एग्जैक्टली यहां पर क्या ट्रांसफॉर्मेशन हुई है और क्यों ये हमारे मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत के लिए बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट्स मानी जा रही हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. All right, तो सबसे पहले तो मेजर नंबर्स की बात कर लेते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं जो एग्जैक्ट आंकड़ा है 2022-23 के लिए defence की एलोकेशन का, वो यहां पे दिया गया है five lakh twenty five thousand one double six crore. तो ये आप देख सकते हैं इस साल का बजट एलोकेशन है। पिछले साल का जो बजट एलोकेशन रक्षा को लेकर किया गया था वो कितना था, four lakh seventy eight thousand one ninety six crore. अगर आप देखेंगे दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो टोटल जो हमें इंक्रीज देखने को मिला है that is four six nine seven zero crore. और ये कहा जा रहा है कि ये वाला जो इंक्रीज है ये लगभग 9.8% के आसपास का आपको देखने को मिल जाता है। मोर इंपॉर्टेंटली आप यहां पे ये भी देख सकते हैं एक मेजर पुश यहां पे सेल्फ रिलायंस की तरफ दिया गया है in the manufacturing of the military platforms, यानी कि हम लोग हमारी आर्म्ड फोर्सेस के लिए कई सारी चीजें जिनका विनिर्माण पहले भा-, भारत से बाहर होता था उसका विनिर्माण आज भारत के अंदर पुश करवाने के लिए काफी सारे और कदम भी अनाउंस किए गए हैं। कुछ और आंकड़े जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं, 2022-2023 के लिए जो टोटल यहां पे एलोकेशन करी गई है लगभग सवा पांच लाख करोड़ की, उसमें से लगभग डेढ़ lakh crore rupees one five two three six nine crore has been set aside for the capital expenditure which includes purchasing the new weapons, aircraft, warships and other military hardware. तो यहां पर काफी बड़ा एलोकेशन केवल और केवल कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर किया गया है within the allocation of the defence budget. अगर आप देखें पिछले साल का जो ये एलोकेशन था ये इतना नहीं था। पिछले साल ये एलोकेशन लगभग one lakh thirty five thousand 60 करोड़ के आसपास था। तो लगभग यहां पर भी हमें 10% का इंक्रीज देखने को मिला है। अगर आप बात करते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर के बारे में, जो बचा हुआ एक्सपेंडिचर है उसके आंकड़े यहां मेंशन्ड है, आप इसको देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एलोकेशन जो है 2,33,000 करोड़ के आसपास का किया गया है और मिनिस्ट्री ऑफ defence सिविल के लिए एलोकेशन लगभग 1,19,696 करोड़ के आसपास का किया गया है। राइट, जो बड़ी चीज हमारे सामने आई है वो ये चीज सामने आई है कि सबसे पहले तो एक डोमेस्टिक पुश दिया गया है defence के लिए, जिसमें कि quarter of the research budget for the private players, यानी कि सबसे बड़ी बात क्या है, 25% का जो आपका बजट है उसको सीधा सीधा सेट असाइड किया गया है फॉर द प्राइवेट सेक्टर। और ये वाली अनाउंसमेंट को जो हमारे रक्षा मंत्री हैं श्री राजनाथ सिंह जी, उन्होंने भी काफी ज्यादा वेलकम किया। उन्होंने कहा ये एक एक्सीलेंट मूव है, the proposal in the budget to set aside 25% of the defence R&D budget for startups and the private entities in the financial year 2022-2023। पहली बात तो यह है कि हमने एक सेपरेट और डेडिकेटेड एलोकेशन defence की आर एंड डी के लिए करी है। उस डेडिकेटेड एलोकेशन में से 25% का जो एलोकेशन है वो सीधा-सीधा स्टार्टअप्स और प्राइवेट एंटिटीज के लिए किया गया है। कहने का मतलब हम लोग यहां पे प्राइवेट सेक्टर को काफी ज्यादा पुश करने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी बड़ी अनाउंसमेंट ये है, जो कि मैं मानता हूं सबसे बड़ी अनाउंसमेंट है इन दिस budget 2022, वो ये है कि 68% of the budget of the capital to be earmarked for the domestic industry. अब इसमें क्या था कि जो भी हम लोग पैसा एलोकेट करते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर के तौर पर, उसमें कुछ परसेंट इंडिया जो है वो इंडियन इंडस्ट्रीज को देता है, कुछ परसेंट इंडिया जो है वो बाहर की इंडस्ट्रीज को एलोकेट करता है। यानी कि इतने रुपए का सामान आप लोग बाहर से खरीद सकते हैं और इतने रुपए का सामान आप लोग इंडिया में से ही खरीदेंगे। पिछले साल ये वाला जो आंकड़ा था ये 58% पे स्टैंड करता था, और क्योंकि पिछले एक दो वर्षों से हम लोग काफी ज्यादा कोशिश कर रहे हैं आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ने के लिए, इसीलिए ये वाले आंकड़े में सडन हमें जंप देखने को मिला है 10% का। 68% of the capital has now been earmarked for the domestic industry. आप यहां पे देख सकते हैं Sitharaman's announcement that 68% of the defence would be allocated towards procurement from the domestic industry, यानी कि आपकी रक्षा के क्षेत्र में जो खरीद है वो घरेलू उत्पादनों से ही, घरेलू उद्योगों से ही करी जाएगी। And this is the big announcement जो कि इस साल के बजट में करी गई है। इसको लेकर राजनाथ सिंह काफी खुश हुए। इन्होंने कहा it is in line with the vocal for local push and it will certainly boost the domestic defence industries. Now ये पिछले साल 58% था, इस साल बढ़ा करके 68% कर दिया गया है, जो कि अगेन एक तरीके से प्रोत्साहन देता है हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को ही। आप देख सकते हैं ये कोई नई बात नहीं है कि भारत पिछले लगभग ढाई तीन साल से इस पर्टिकुलर दिशा में बढ़ चुका है। अगस्त 2020 में पहली बार मिनिस्ट्री ऑफ defence ने एक एम्बार्गो की लिस्ट जारी करी थी 101 आइटम्स की, विच जहां पर कहा गया था कि इन चीजों को अब हम बाहर से नहीं मंगवाने वाले हैं। और ये कोई छोटे मोटे जो है कंपोनेंट्स, छोटे मोटे स्पेयर पार्ट्स नहीं थे, इसमें बड़े बड़े आपके इक्विपमेंट्स आते थे जो कि हम लोग बाहर से मंगवा रहे थे। और इसी चीज को कंटिन्यू करते हुए पिछले साल की बात है, मई 31 2021 इंडिया ने अपनी negative list for defence imports को एक्सपैंड किया था। और उसके बाद आप देख सकते हैं 29 दिसंबर 2021 India puts 351 components on the negative list for the defence imports. कहने का मतलब साफ है कि हम लोग हमारी defence के सेक्टर में सेल्फ रिलायंट बनने के लिए काफी कोशिशें कर रहे हैं और इसी कोशिश में defence की अनाउंसमेंट्स भी आपकी जो बजट में करी गई हैं ये काफी मायने बनती हैं। इस चीज को अन्य एक्सपर्ट्स ने भी काफी वेलकम किया। आपके सामने है वाइस एडमिरल पारसनाथ जो कि रिटायर हो चुके हैं। इन्होंने रिसेंटली बताया कि it is heartening to see that the part of the R and D budget has been allocated to the industry, startups and the academia. This will be a positive move in particular for startups and MSMEs to have their in house R and D. So yes, we are waiting to see कि अगले साल यानी कि आने वाले वर्ष में, आने वाले वित्तीय वर्ष में भारत का defence का सेक्टर किस तरीके से परफॉर्म करता है। अनडाउटेडली इस साल के सेक्टर, इस साल में भी हमारे defence के सेक्टर ने काफी अच्छा परफॉर्म ऑलरेडी कर दिया है। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि हमारी एनसीईआरटी सीरीज चल रही है जिसमें कि हम लोग क्लास एट्थ की ज्योग्राफी को आजकल पढ़ा रहे हैं, जिसमें कि आज उसका आखिरी सेट डिस्कस किया जाएगा। सेकंड फरवरी दोपहर चार बजे आपको जुड़ना नहीं भूलना। इसका लिंक आपको नीचे मैं पिन कमेंट में अवेलेबल करवा दूंगा। इसके साथ ही मैं Unacademy आपके लिए एक विशेष ऑफर लेकर आया है जिसको कि एक्सटेंड किया गया है सेकंड फरवरी तक, और ये इसके बाद जो है इस तरह के ऑफर्स आपके लिए नहीं लाए जाएंगे। ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपको दिया जाएगा अगर आप लोग अन्य UPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं। ये वाले दामों में आपको ये सारे के सारे कोर्सेज अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। साथ ही में अगर आप लोग ANIUPSC इस्तेमाल करते हैं तो आपको ये वाले एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी देखने को मिल जाएंगे। इसके साथ में ये वाले बैचेस आपके लिए उपलब्ध करवाए जाएंगे अगर आप लोग ऑनबोर्ड आते हैं तो। एंड ऑल्सो आप लोग कॉम्बैट में हिस्सा ले सकते हैं आने वाले रविवार के दिन using the code ANIUPSC. Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.